नमस्कार दोस्तों, मध्य प्रदेश मौसम चैनल में आपका बहुत बहुत स्वागत है। एमपी के विभिन्न जिलों पर मौसम में बदलाव, उतार चढ़ाव जारी और कड़ाके की ठंड के साथ सर्दी के सीतम बढ़ने वाला उतार चढ़ाव जारी रहने के साथ कड़कड़ाती ठंड भी देखने को मिलेगी। तो कैसा रहेगा जबलपुर, कटनी, भोपाल, सीधी, बड़वानी, ग्वालियर, धार, उज्जैन, हरदा, शिवपुरी, मंदसौर, रायसेन, शाजापुर, विदिशा, श्योपुर, अशोकनगर, सतना, गुना, खंडवा, डिंडोरी, होशंगाबाद समेत एमपी में रहते हैं। तो इस वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना और कमेंट करके जरूर बताना कि आप मध्य प्रदेश के कौन से जिले, गाँव या शहर में रहते हैं। तो दोस्तों, मध्य प्रदेश में इस वक्त मौसम में उतार चढ़ाव देखने को मिल रहा है। फिलहाल एमपी में बारिश की बूंदाबूंदी का दौर थम गया है, जिसके बाद तापमान में वृद्धि हुई है। मौसम विभाग की मान तो गर्माहट बढ़ने लगी है, लेकिन उत्तर भारत से आ रही बर्फीली हवाओं का दौर जारी है। एमपी मौसम विभाग के अनुसार आने वाले दो दिनों तक पूरे के पूरे प्रदेश में ठंड का असर बढ़ जाएगा। बर्फीली हवाओं से तापमान में तेजी से गिरावट आनी शुरू हो जाएगी और ठंड बढ़ने के आसार भी है। मध्य प्रदेश में बीस से ज्यादा शहरों में तापमान पंद्रह से नीचे पहुंच चुका है। अगले कुछ दिनों तक रात के तापमान में तेजी से तापमान गिरेगा और ग्वालियर, सिंगरौली, भिंड, मुरैना, दतिया, सीधी, घना कोहरा छाए रहने की संभावना है। यहाँ पर मौसम विभाग की ओर से येलो अलर्ट भी जारी किया गया। इसके अलावा रीवा, कटनी, पन्ना, छतरपुर, गुना, टीकमगढ़, जबलपुर, अशोकनगर में हल्का कोहरा देखने को मिलेगा और न्यूनतम तापमान दो से तीन डिग्री की गिरावट होगी। प्रदेश के ऊंचे इलाकों की बात की जाए तो यहाँ पर तापमान 10 डिग्री के आसपास बना है। अधिकतर जगहों पर दिन का तापमान 25 से 28 डिग्री के बीच में देखा जाएगा। रात का तापमान 10 से 13 डिग्री के बीच में देखने को मिल सकता है। जिस हिसाब से मौसम चल रहा है उस हिसाब से देखकर लग रहा है कि यहाँ पर अच्छी खासी ठंड देखने को मिलेगी मध्य प्रदेश में। इसी के साथ मध्य प्रदेश के कई इलाकों पर घना कोहरा है, जिसके चलते विजिबिलिटी काफी कम रही। इसके साथ ही तापमान में गिरावट आने के साथ ठंड का असर देखने को मिल रहा है। लोग दिन में गर्म कपड़े पहनते हुए नजर आ रहे हैं। सुबह और रात में दोस्तों जो है अलाव का सहारा लेते हुए नजर आ रहे हैं। हालांकि दोस्तों शहडोल और रीवा संभाग के जिलों में कहीं कहीं पर बरसात दर्ज की गई। उमरिया संभाग के जिलों में अधिकतम तापमान में बढ़ोतरी दर्ज की गई, जबकि उज्जैन, रीवा, जबलपुर संभाग के जिलों में यह काफी बढ़ा हुआ नजर आया है। वहीं इंदौर और जबलपुर संभाग के जिलों में यह सामान्य से काफी कम है। वहीं रीवा, सागर, नर्मदापुरम संभाग के जिलों में दोस्तों सामान्य से कम रहा। न्यूनतम तापमान उमरिया संभाग के जिलों में विशेष रूप से गिरा और जबलपुर, नर्मदापुरम संभाग के जिलों में कहीं कहीं पर और ज्यादा तापमान गिरने के साथ मौसम बदलेगा। सिंगरौली में दोस्तों एक अनूपपुर में जीरो पॉइंट पांच मिलीमीटर के करीब बरसात भी हुई। मौसम वैज्ञानिकों के अनुसार ग्वालियर, दतिया, भिंड, मुरैना, सिंगरौली, सीधी जिले में घना कोहरा छाया रहेगा और येलो अलर्ट भी यहाँ पर जारी किया गया है। इसी के साथ दोस्तों शहडोल संभाग के जिलों के साथ रायसेन, हरदा, नर्मदापुरम, रीवा, कटनी, पन्ना, छतरपुर, टीकमगढ़, जबलपुर, गुना, अशोकनगर और शिवपुरी जिले में हल्का कोहरा छाया रहेगा। प्रदेश में सर्वाधिक अधिकतम तापमान सत्ताईस पॉइंट पांच डिग्री सेल्सियस जो है सेंटीग्रेड उज्जैन में दर्ज किया गया। सबसे कम न्यूनतम तापमान ग्यारह पॉइंट तीन डिग्री सेल्सियस उमरिया में दर्ज हुआ है। अगले बहत्तर घंटों में धीरे धीरे न्यूनतम तापमान में दो से तीन डिग्री की गिरावट आते हुए नजर आ सकती है। और मध्य प्रदेश मौसम विभाग की माने तो यहाँ पर मध्य प्रदेश में मौसम तेजी से बदलाव देखने को मिल रहा है। प्रदेश में अच्छी बरसात की गतिविधियों पर रोक लग गई। हालांकि कल भी शहडोल और रीवा संभाग के जिलों में कहीं कहीं पर हल्की बूंदाबूंदी दर्ज हुई है, लेकिन प्रदेश के अन्य जिलों में आसमान साफ हुआ है। बादलों के हटने के साथ दिन के तापमान में थोड़ी वृद्धि जरूर हुई, लेकिन उत्तर भारत से आ रही बर्फीली हवाओं के कारण तापमान में फिर गिरावट होगी और मध्य प्रदेश में ज्यादातर इलाकों पर अब मौसम में ठंडक देखने को मिलेगा। अभी और ज्यादा गिरावट होगी दोस्तों। इसी के साथ भोपाल के साथ साथ दतिया, ग्वालियर, भिंड, मुरैना, सीधी और सिंगरौली जिले में घना कोहरा देखने को मिल सकता है। इसके साथ ही रायसेन, हरदा, नर्मदापुरम, सागर, छतरपुर, टीकमगढ़, निवाड़ी, जबलपुर, रीवा, कटनी, पन्ना में हल्का कोहरा देखने को मिल सकता है। इसी के साथ मौसम मिला जुला रहेगा और मध्य प्रदेश में घने कोहरे के साथ परिवर्तन भी होगा। न्यूनतम तापमान उमरिया में ग्यारह पॉइंट तीन डिग्री सेल्सियस, ग्वालियर में बारह डिग्री के करीब आने के साथ ही और भी ज्यादा गिरावट के साथ ठंडा है।
आप मध्य प्रदेश के कौन से जिले, गांव या शहर में रहते हैं दोस्तों कमेंट करके जरूर बताना। तापमान दोस्तों पंद्रह सोलह के करीब तापमान रह सकता है। मौसम में बदलाव के साथ परिवर्तन, उतार चढ़ाव जारी और मौसम ठंडा सोना भी रहेगा। आप कौन से जिले, गांव या शहर में रहते हैं पूरे के पूरे मध्य प्रदेश के हमें कमेंट करके जरूर बताना। इसी के साथ दोस्तों एक एक जिले की बात की जाए तो आप स्क्रीन पर देख सकते हैं जबलपुर में सोलह सत्रह रात के समय दिन में छब्बीस सत्ताईस पूरे सात दिन बादल, उतार चढ़ाव जारी और बादलों के आवाजाही के साथ मौसम में ठंडक रहेगा। कटनी में पंद्रह सोलह सत्रह रात के समय दिन में छब्बीस सत्ताईस पूरे सात दिन बादल, उतार चढ़ाव जारी, बादलों के आवाजाही के साथ मौसम में ठंडक है। भोपाल में चौदह पंद्रह रात के समय दिन में चौबीस पच्चीस छब्बीस पूरे सात दिन बादल छाएंगे, उतार चढ़ाव जारी और तेज हवाओं के साथ बादलों के आवाजाही के साथ परिवर्तन देखने को मिलेगा। सीधी में चौदह पंद्रह सोलह रात के समय दिन में चौबीस पच्चीस छब्बीस बादल छाएंगे, उतार चढ़ाव जारी और बादलों के आवाजाही के साथ परिवर्तन के साथ मौसम मिला जुला ठंडा सोना रहेगा। बड़वानी में सत्रह अठारह उन्नीस रात के समय दिन में तीस के आसपास तापमान रहेगा, बादल छाएंगे, उतार चढ़ाव जारी है, तेज हवाओं के साथ परिवर्तन के साथ मौसम मिला जुला रहेगा। ग्वालियर में तेरह चौदह रात के समय दिन में पच्चीस छब्बीस बादल छाएंगे, उतार चढ़ाव जारी और बुधवार गुरुवार से बादलों के आवाजाही के साथ मौसम में ठंडक है। धार में पंद्रह सोलह सत्रह अठारह रात के समय दिन में छब्बीस सत्ताईस पूरे सात दिन बादल छाएंगे, उतार चढ़ाव जारी और बादलों के आवाजाही के साथ परिवर्तन होगा। उज्जैन में तेरह चौदह पंद्रह सोलह रात के समय दिन में छब्बीस सत्ताईस पूरे सात दिन बादल, उतार चढ़ाव जारी है। हरदा में चौदह पंद्रह सोलह सत्रह रात के समय दिन में सत्ताईस अट्ठाईस पूरे सात दिन बादल, उतार चढ़ाव जारी रहेगा। शिवपुरी में बारह तेरह चौदह रात के समय दिन में चौबीस पच्चीस बादल छाएंगे, उतार चढ़ाव जारी है। मंदसौर में तेरह चौदह पंद्रह सोलह रात के समय दिन में छब्बीस सत्ताईस बादल छाएंगे, उतार चढ़ाव जारी, तेज हवाओं के साथ परिवर्तन होगा। रायसेन में तेरह चौदह रात के समय दिन में छब्बीस सत्ताईस बादल छाएंगे, उतार चढ़ाव जारी, बादलों के आवाजाही के साथ मौसम में ठंडक और मौसम मिला जुला भी रह सकता है। शाजापुर में तेरह चौदह पंद्रह सोलह रात के समय दिन में छब्बीस सत्ताईस तीन दिन मौसम साफ, फिर बादल छाएंगे, उतार चढ़ाव जारी और बादलों के आवाजाही के साथ परिवर्तन होगा। वहीं विदिशा की बात करें तो तेरह चौदह पंद्रह सोलह रात के समय दिन में छब्बीस सत्ताईस पूरे सात दिन बादल छाएंगे, मौसम में ठंडक है, मौसम मिला जुला रहेगा और बादलों के आवाजाही के साथ बदलाव भी देखने को मिल सकता है, तो कई इलाकों पर ठंडा सोना रहने के आसार है। श्योपुर में दोस्तों तेरह चौदह रात के समय दिन में छब्बीस सत्ताईस तीन दिन मौसम साफ, फिर बादल छाएंगे, उतार चढ़ाव जारी रहेगा और बादलों के आवाजाही के साथ बदलाव भी देखने को मिल सकता है और मौसम ज्यादातर इलाकों पर ठंडा सोना रह सकता है। अशोकनगर में तेरह चौदह रात के समय दिन में चौबीस पच्चीस तीन दिन मौसम साफ, फिर बादल छाएंगे। मंगलवार बुधवार से पूरे बादलों के आवाजाही के साथ मौसम में ठंडक रहेगी, मौसम मिला जुला रहेगा और उतार चढ़ाव जारी रहने के साथ और भी ज्यादा ठंडा सोना रहेगा। सतना में चौदह पंद्रह सोलह रात के समय दिन में पच्चीस छब्बीस बादल छाएंगे, उतार चढ़ाव जारी, पूरे सात दिन बादलों के आवाजाही के साथ मौसम में ठंडक है तो मौसम मिला जुला भी रह सकता है और उतार चढ़ाव जारी रहने के साथ तेज हवाओं के साथ परिवर्तन भी होगा। गुना की बात करें तो तेरह चौदह पंद्रह रात के समय दिन में पच्चीस छब्बीस तीन दिन मौसम साफ, फिर बादल छाएंगे, उतार चढ़ाव जारी है, बादलों के आवाजाही के साथ मौसम में ठंडक रहेगा, मौसम मिला जुला भी रह सकता है, उतार चढ़ाव जारी रहने के साथ और भी ज्यादा हलचल और परिवर्तन देखने को मिलेगा। खंडवा में सोलह सत्रह अठारह रात के समय दिन में सत्ताईस अट्ठाईस बादल छाएंगे, उतार चढ़ाव जारी है, बादलों के आवाजाही के साथ मंगल और बुधवार से और भी ज्यादा हलचल होने और परिवर्तन होने के आसार है। डिंडोरी में तेरह चौदह रात के समय दिन में चौबीस पच्चीस बादल छाएंगे, मंगलवार बुधवार से बादलों के आवाजाही के साथ मौसम में ठंडक और मौसम मिला जुला रहेगा। होशंगाबाद में पंद्रह सोलह सत्रह अठारह रात के समय दिन में छब्बीस सत्ताईस बादल छाएंगे, उतार चढ़ाव जारी और तेज हवाओं के साथ परिवर्तन होगा। सिंगरौली में चौदह पंद्रह सोलह रात के समय दिन में चौबीस पच्चीस तीन दिन मौसम साफ, बुधवार गुरुवार से बादल छाएंगे, उतार चढ़ाव जारी और तेज हवाओं के साथ परिवर्तन होगा।
उमरिया में चौदह, पंद्रह, सोलह रात के समय दिन में पच्चीस, छब्बीस बादल छाएंगे, उतार चढ़ाव जारी है। तेज हवाओं के साथ परिवर्तन के साथ मौसम मिला जुला रहेगा। रतलाम में चौदह, पंद्रह, सोलह, सत्रह रात के समय दिन में छब्बीस, सत्ताईस पूरे सात दिन बादल छाएंगे, उतार चढ़ाव जारी है। बादलों के आवाजाही के साथ परिवर्तन के साथ मौसम मिला जुला रहेगा। राजगढ़ में तेरह, चौदह रात के समय दिन में छब्बीस, सत्ताईस उतार चढ़ाव जारी, तेज हवाओं के साथ परिवर्तन, मौसम मिला जुला रह सकता है और बादलों के आवाजाही के साथ बदलाव भी होगा। देवास में तेरह, चौदह, पंद्रह, सोलह रात के समय दिन में छब्बीस, सत्ताईस बादल छाएंगे, उतार चढ़ाव जारी रहेगा। छतरपुर में चौदह, पंद्रह रात के समय दिन में छब्बीस, सत्ताईस पूरे सात दिन बादल उतार चढ़ाव जारी है। अली अलीराजपुर की बात करें तो सोलह, सत्रह, अठारह रात के समय दिन में सत्ताईस, अट्ठाईस बादलों की अवधि के साथ मौसम में ठंडक है। बुरहानपुर में बादल छाएंगे, मौसम ठंडा सोना उतार चढ़ाव जारी रहेगा। भिंड में बारह, तेरह, चौदह रात के समय दिन में चौबीस, पच्चीस गुरुवार शुक्रवार से बादल छाएंगे, उतार चढ़ाव जारी है। सागर में तेरह, चौदह, पंद्रह, सोलह रात के समय दिन में छब्बीस, सत्ताईस पूरे सात दिन बादल छाएंगे, उतार चढ़ाव जारी, तेज हवाओं के साथ परिवर्तन होगा। नीमच की बात करें तो तेरह, चौदह, पंद्रह रात के समय दिन में चौबीस, पच्चीस बादल छाएंगे, उतार चढ़ाव जारी है। दतिया में तेरह, चौदह, पंद्रह रात के समय दिन में छब्बीस, सत्ताईस पूरे सात दिन बादल, चार से पांच दिन के बाद बुधवार गुरुवार से बादलों की अवधि के साथ मौसम में ठंडक रहेगा। पन्ना में चौदह, पंद्रह, सोलह रात के समय दिन में पच्चीस, छब्बीस बादल छाएंगे, उतार चढ़ाव जारी है। सीहोर में चौदह, पंद्रह, सोलह रात के समय दिन में पच्चीस, छब्बीस बादल छाएंगे, उतार चढ़ाव जारी, तेज हवाओं के साथ परिवर्तन होगा। रीवा की बात करें तो चौदह, पंद्रह रात के समय दिन में चौबीस, पच्चीस, छब्बीस बुधवार गुरुवार से बादलों की अवधि के साथ मौसम में ठंडक है। सिवनी में बादल छाएंगे, उतार चढ़ाव जारी है। शहडोल में बादल छाएंगे, उतार चढ़ाव जारी, तेज हवाओं के साथ परिवर्तन होगा। दमोह की बात करें तो चौदह, पंद्रह, सोलह, सत्रह रात के समय दिन में छब्बीस, सत्ताईस बादल छाएंगे, उतार चढ़ाव जारी है। टीकमगढ़ में दोस्तों रात के समय तेरह, चौदह दिन में पच्चीस, छब्बीस बादल छाएंगे, उतार चढ़ाव जारी है। झाबुआ में सोलह, सत्रह, अठारह रात के समय दिन में सत्ताईस, अट्ठाईस बादल छाएंगे, उतार चढ़ाव जारी है। इंदौर में दोस्तों चौदह, पंद्रह, सोलह रात के समय दिन में छब्बीस, सत्ताईस बादल छाएंगे, उतार चढ़ाव जारी रहेगा। मुरैना की बात करें तो बारह, तेरह, चौदह रात के समय दिन में छब्बीस, सत्ताईस बादलों के अवधि के साथ मौसम में ठंडक, मौसम मिला जुला रहेगा। नरसिंहपुर में पंद्रह, सोलह, सत्रह रात के समय दिन में छब्बीस, सत्ताईस बादल छाएंगे, उतार चढ़ाव जारी रहेगा। बालाघाट में बादलों के अवधि के साथ मौसम ठंडा सोना रहेगा। मंडला में चौदह, पंद्रह, सोलह रात के समय दिन में छब्बीस, सत्ताईस बादल छाएंगे, उतार चढ़ाव जारी है। छिंदवाड़ा में चौदह, पंद्रह रात के समय दिन में पच्चीस, छब्बीस मंगलवार बुधवार से बादल छाएंगे और यहाँ पर बैतूल में बादलों की अवधि जारी रहेगी। अनूपपुर, आगर, निवाड़ी समेत मौसम में ठंडक और बादलों के अवधि के साथ परिवर्तन भी होगा। तो यह था दोस्तों पूरे के पूरे मध्य प्रदेश का मौसम। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना।